हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट जैसा कि आप सभी लोगों को पता है यूपी में नीट की जो काउंसलिंग है उसकी डेट आ गई है और जल्दी आपकी जो काउंसलिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो जानना चाहते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की जो काउंसलिंग है वो कैसे होगी, कितनी टोटल सीटें यूपी में बढ़ाई गई हैं। इन सभी बहुत सारे सवाल जो है मुझसे कई बार पूछे गए हैं, तो इन सभी सवालों के जवाब जो है मैं आपको आज देने वाला हूँ। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की जो काउंसलिंग है वो अलग से आपका एज अ रिजर्वेशन अब किया जाएगा। जैसे कि पहले होता था आपके तीन रिजर्वेशन होते थे O B C, S C, S T के, लेकिन जो यूपी में है इस बार ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का रिजर्वेशन भी अलग से बनाया गया है। मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई देता हूँ। एक पॉलिसी यहाँ पर जारी की गई है आपकी नीट की जो काउंसलिंग की ऑफिशियल वेबसाइट है, जब आप इस पर जाएंगे तो पॉलिसी आपको एक पॉलिसी करके ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर, वो आप जब डाउनलोड करेंगे तो उसमें ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। फिलहाल इसकी जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो मैं सबसे पहले आपको बता दूँ, फिर कैसे आपको ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की काउंसलिंग करानी है इस बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। देखिए, सबसे पहले आपको ये पॉलिसी जो है यहाँ पर किस तरीके से होगी वो आपको डाउनलोड कर लेना है। तो जब इसमें आप डाउनलोड इसको करेंगे तो इसमें आपका दिया गया है कि इस बार टोटल चार रिजर्वेशन कोटा जो है वो यूपी में लगने वाले हैं। जैसे कि पहले आपका S C, S T, O B C लगता था तो उसके लिए आपका इक्कीस प्रतिशत, दो प्रतिशत और सत्ताईस प्रतिशत इस तरीके से आपका था। अब जो है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी जैसा आपको दिखाई दे रहा होगा, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए अलग से दस परसेंट आरक्षण की व्यवस्था यहाँ पर की गई है। और इसको लेकर कैसे आपका ये ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की सीटें आपको मिलेंगी उसको लेकर कुछ विशेष टिप्पणी भी यहाँ पर लिखी गई है। उसमें कहा गया है कि यहाँ जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की काउंसलिंग होगी केवल उन्हीं कॉलेजों में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की काउंसलिंग कराई जाएगी या टेन परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा जहां पर एम सी आई ने ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की सीटों को लेकर वृद्धि को लेकर यहां पर मंजूरी दे दी है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। बहुत ज़्यादा अगर आपने ये ज़रा भी यहाँ पर चूक की तो आपसे गलती हो सकती है। कहने का मतलब ये है कि सारे कॉलेजों में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के थ्रू आप लोग यहाँ पर एडमिशन नहीं ले सकते, केवल उन्हीं कॉलेजों में एडमिशन आपको दिया जाएगा जहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की सीटें एम सी आई के द्वारा बढ़ाई गई हैं। साथ ही एक पॉइंट और लिखा गया है यहाँ पर और उसमें कहा जा रहा है कि जो नए कॉलेज इस बार ऐड किए गए हैं यूपी में, ठीक है, उन मेडिकल कॉलेज में हो सकता है कि आपको एम सी आई की अनुमति जो भी दिए हैं, मतलब जो भी रूल एम सी आई पास करे उसके थ्रू आपको उस कॉलेज में एडमिशन आपको मिल जाए। लेकिन पुराने जो मेडिकल कॉलेज हैं उनमें admission E W S category के थ्रू तभी मिलेगा जब उसमें सीटें बढ़ाई गई होंगी। तो बहुत सारे ऐसे मेडिकल कॉलेज हैं जहां पर एम सी आई के द्वारा जो है वो सीटें नहीं बढ़ाई गई हैं ई को लेकर। कहाँ कहाँ बढ़ाई गई हैं वो मैं अभी आपको दिखा दूंगा। और जो स्टूडेंट भी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के थ्रू यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं वो लोग क्या करें, केवल उन्हीं कॉलेजों की चॉइस फिलिंग करें जहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की सीटें बढ़ाई गई हैं। कहाँ कहाँ बढ़ाई गई हैं अभी मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखाई देता हूँ, ठीक है। फिलहाल इन दो पॉइंट जो तीन पॉइंट यहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को लेकर लिखे गए हैं, एक बार इनको अच्छे से और पढ़ लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए है, ठीक है। अब मैं आपको सीधे सीटें दिखा देता हूँ किस कॉलेज में कहाँ पर कितनी सीटें बढ़ी हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को लेकर। तो देखिए ये है वो लिस्ट जहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के तौर पर आपकी जो सीटें हैं टेन परसेंट रिजर्वेशन को लेकर वो बढ़ाई गई हैं। सबसे पहले उत्तर प्रदेश का जो है आपका B R D medical college जो आपका गोरखपुर है, उसमें जो थी सीटें जो हैं वो आपकी पच्चीस सीटें इसको लेकर यहाँ पर बढ़ाई गई हैं, ठीक है। इसके बाद आपका doctor Ram Manohar Lohia institute of medical science Lucknow में आपका जो है वो तीस सीटें बढ़ाई गई हैं, ठीक है। इसके बाद आपका जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज कन्नौज है उसमें भी आपकी बढ़ाई गई हैं पच्चीस सीटें। और आपका जो G S B M medical college है वहाँ पर जो आपकी सीटों की संख्या बढ़ी है वो साठ सीटों की संख्या आपकी बढ़ाई गई है। इसके बाद आपका अंबेडकर नगर का जो मेडिकल कॉलेज है उसमें भी आपकी पच्चीस सीटें बढ़ाई गई हैं। झांसी वाले में भी आपकी पच्चीस सीटें बढ़ाई गई हैं। और जो आपका इलाहाबाद वाला है उसमें पच्चीस तीस सीटें बढ़ाई गई हैं, तीस सीटें इलाहाबाद वाले में। सहारनपुर वाले में आपका पच्चीस सीटें बढ़ाई गई हैं। और उसके बाद आपका जो है यहाँ पर इटावा वाला कॉलेज है उसमें आपकी जो सीटें बढ़ाई गई हैं वो तीस सीटें यहाँ पर बढ़ाई गई हैं। आप अगर यहाँ पर ऑल इंडिया काउंट जो कोटा की काउंसलिंग है, यानी कि जो अभी चल रही है ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग फिफ्टीन परसेंट की, उसके थ्रू अगर आप यहाँ पर सीटें लेना चाहते हैं तो इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस यानी कि आपका बी एच यू में भी आपकी सोलह सीटें जो हैं बढ़ाई गई हैं। तो ये सारी जो है आपकी जो कॉलेज हैं जिनमें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के थ्रू आप यहाँ पर काउंसलिंग करा सकते हैं और केवल इन्हीं कॉलेजों में ही आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की काउंसलिंग करा सकते हैं, बाकी कहीं भी आपको यहाँ पर रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा। कुछ कॉलेज जो नए ऐड हुए हैं उनमें भी आपको ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का जो रिजर्वेशन है वो मिल सकता है, लेकिन इनके अलावा अगर किसी और कॉलेज में आप जैसे किंग जॉर्ज में लेना चाहें यानी कि के जी एम सी में, तो वहाँ पर आपको नहीं दिया जाएगा क्योंकि वहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का जो रिजर्वेशन है उसके थ्रू कोई भी सीट यहाँ पर नहीं बढ़ाई गई है। तो केवल उन्हीं कॉलेजों को चॉइस फिलिंग करिएगा अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं जहाँ पर सीटें बढ़ाई गई हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको अब इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की काउंसलिंग आप आराम से करा पाएंगे। कहाँ कितनी सीटें बची हैं वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप किसी और स्टेट से बिलोंग करते हैं या किसी और स्टेट के बारे में जानना चाहते हो कि किस स्टेट में कितनी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की जो सीटें हैं बढ़ाई गई हैं, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जल्दी मैं एक वीडियो बनाकर इसमें आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।